एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं तृप्ति दुबे अपने चैनल में आप सबका स्वागत करती हूँ। चलिए आज के इस वीडियो में आपको दिख ही रहा होगा टॉपिक बाल विकास की अवधारणा एवं सीखना के साथ इसका संबंध का ये दूसरा वीडियो है बच्चे। एक वीडियो ऑलरेडी आ रखा है जिसमें हमने अवस्थाएं डिस्कस किया था कि हमको कौन कौन सी अवस्थाओं के बारे में पढ़ना है, जैसे कि सबसे पहले शिशु अवस्था, बाल्य अवस्था, उसके बाद फिर किशोरावस्था। ये तीनों अवस्थाओं से हमारे मैक्सिमम क्वेश्चंस बनते हैं जो अपन ने लास्ट वीडियो में कवर कर लिया है। आज के इस वीडियो में हम बाल विकास की अवधारणा पर मेनली फोकस करने वाले हैं, ठीक है, कि क्या-क्या अवधारणाएं हैं बाल के विकास को लेकर, मतलब एक बच्चे के विकास को लेकर के कैसी-कैसी अवधारणाएं हैं जो कि पुस्तक में भी और हमारे समाज में भी व्याप्त है, इस पर हम चर्चा करेंगे। और यहाँ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आने वाले हैं, उन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को भी अपन कवर करते हुए चलेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। बाल विकास के बारे में पहले मैं आपको बता दूं कि बाल विकास मतलब क्या समझ रहे हो आप। तो जो बाल विकास है यह एक बहुमुखी प्रक्रिया है जिसमें बालक के सर्वांगीण विकास होता है। बहुमुखी मतलब क्या होता है? बहुमुखी मतलब बहुत टाइप की प्रक्रिया है, इसमें बहुत टाइप का विकास होता है, ठीक है। तो बाल विकास एक बहुमुखी प्रक्रिया है जिसमें बालक के सर्वांगीण विकास होता है। बाल विकास के अंतर्गत बालकों में शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, संज्ञानात्मक, भाषागत तथा धार्मिक आदि क्षेत्र में विकास होता है। बहुमुखी का मतलब ये होता है बच्चे कि एक ही तो नहीं होता, बहुत सारा जब हो तो उसे बहुमुखी कहा जाता है। अब यहाँ पर कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको नहीं समझ आया होगा, जैसे कि शारीरिक तो समझ आ गया होगा, मानसिक भी, सामाजिक भी, संज्ञानात्मक ये आपको नहीं समझ आया होगा, है ना, और बाकी भाषागत आप समझ गए होंगे, धार्मिक भी आप समझ गए होंगे। तो ये सब विकास क्या होता है ये तो अपने को पता है मैडम, पर ये संज्ञानात्मक क्या होता है तो इस पर भी हम चर्चा करेंगे, इसीलिए लास्ट तक आप बने रहोगे। एक एक विकास को बिल्कुल डीप में मैं आपको समझाऊंगी और साथ में कितने टाइप के यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं वो सब कुछ हम कवर करेंगे, है ना। तो लास्ट तक आपको बने रहना है। देखते हैं बाल विकास का संबंध गुणात्मक एवं परिणात्मक दोनों विकास से है। बच्चे एक एक लाइन इंपॉर्टेंट है आपके लिए, एक भी लाइन आपको स्किप नहीं करना है। बाल विकास का संबंध किससे है, सीधा ही क्वेश्चन बन जाएगा। तो बाल विकास का जो संबंध है ये गुणात्मक विकास से भी है और परिणात्मक विकास से भी है। याद रहेगा, बाल विकास का संबंध गुणात्मक और परिणात्मक दोनों प्रकार के विकास से है। अब ये गुणात्मक क्या होता है मैडम, तो समझना, गुणात्मक विकास के अंतर्गत कार्यकुशलता, ज्ञान, तर्क एवं विचारधारा इत्यादि आते हैं। वहीं परिणात्मक विकास के अंतर्गत लंबाई में वृद्धि, भार में वृद्धि इत्यादि आते हैं। कहने का मतलब सिर्फ इतना सा है कि गुणात्मक विकास हम किसको कहेंगे, जो आंतरिक विकास हमारे अंदर होता है जो हमको दिखाई नहीं देता, जैसे कि आपकी कार्यकुशलता में विकास हो रहा है, आपकी बुद्धि में विकास हो रहा है, आपका विचारधारा में आप तर्क वितर्क करना सीख रहे हैं, तो ये सारे आपके आंतरिक विकास है, ये हमको दिखेगा नहीं। तो जो विकास हमको दिखता नहीं उसको हम गुणात्मक विकास कहते हैं। और जो विकास हमको दिखता है, जैसे कि आपकी लंबाई बढ़ गई है, आप मोटे हो गए हो, आप छोटे हो गए हो, क्या हुआ है, ये सारी चीजें परिणात्मक विकास के अंतर्गत आएंगी। क्लियर है? तो बाल विकास का जो संबंध है वो गुणात्मक से भी होता है, परिणात्मक से भी होता है। गुणात्मक किसको बोलेंगे, जो हमको दिखाई ना दे वो गुणात्मक विकास है, और जो हमको दिखाई दे वो आपका परिणात्मक विकास है। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा ये दोनों ही पॉइंट। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब देखो बाल विकास के अंतर्गत मेनली हमको पढ़ना क्या है। बाल विकास में दो चीजें होती हैं बच्चे, एक तो आपका वृद्धि होता है और दूसरा आपका विकास होता है। मैं बात कर रही हूँ बाल विकास का। बाल विकास के अंतर्गत क्या होता है, एक तो आपकी वृद्धि होती है, एक आपका विकास होता है। इन दोनों पर ही हमको आज चर्चा करना है कि बाल विकास की वृद्धि किसको कहेंगे और बच्चों का विकास किसको कहेंगे। क्लियर है? तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि आखिर ये विकास क्या है। देखिए विकास जीवन पर्यंत तक चलने वाली एक निरंतर प्रक्रिया होती है। बिल्कुल विकास, आप तो जिंदगी भर विकास करते हैं ना भाई, बचपन से लेकर के बड़े होंगे, बड़े के बाद फिर बूढ़े होंगे, तब तक जीवन पर्यंत तक यह क्रिया आपकी चलते रहती है, इसे ही हम विकास कहते हैं। ठीक है, विकास की प्रक्रिया में बालकों का सर्वांगीण पक्षों का विकास होता है। विकास की प्रक्रिया में बालक का शारीरिक विकास होगा, सामाजिक विकास भी होगा, संज्ञानात्मक विकास भी होगा, क्रियात्मक विकास भी होगा, संवेगात्मक विकास भी होगा, भाषागत विकास भी होगा, आदि पक्षों में विकास होता है। तो बिल्कुल आप बचपन से लेकर के बूढ़े तक और मरते तक, ठीक है, कुछ ना कुछ सीखते ही रहते हैं, यही तो विकास है क्या। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। विकास की परिभाषा, यहाँ पर आपको बहुत सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। विकास कहते किसको है तो समझना, बालक में क्रमबद्ध रूप से होने वाले सुसंगत परिवर्तन की क्रमिक श्रृंखला को विकास कहते हैं। Very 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 important line है ना, क्रमबद्ध को भूलना ही मत। बालकों में जो क्रमबद्ध रूप से विकास होता है ना, उसे ही विकास कहा जाता है। क्रमबद्ध रूप से जो परिवर्तन होता है बालकों में, उसे ही हम क्या कहते हैं, विकास कहते हैं। अरस्तु के अनुसार विकास आंतरिक और बाह्य कारणों से व्यक्ति में परिवर्तन होता है। अरस्तु क्या कहता है कि विकास क्या है, तो जो विकास है वह आंतरिक और बाह्य कारणों से व्यक्ति में होने वाला परिवर्तन। आंतरिक कारण से भी आप दूध ज़्यादा पियोगे तो हाइट बढ़ेगी बढ़ेगी, तो ये आंतरिक कारण हो गया आपके शारीरिक वृद्धि के लिए। ठीक है, बाह्य कारण क्या होगा, पर्यावरण, अपने अड़ोसी पड़ोसी के माहौल से आप जब व्याप्त होंगे तब जो चीज़ें आपके मन में जा कर के बसेंगी या फिर आप जो चीज़ें ग्रहण करेंगे, इसकी वजह से जो आपके अंदर परिवर्तन देखने के मिलेगा। जैसे आपका पड़ोसी बहुत अच्छा है, आपके साथ बहुत अच्छा बर्ताव करता है, बहुत अच्छा बिहेवियर है उसका आपके साथ, तो उसके लिए एक अच्छी अवधारणा आपके मन में मन में बैठ जाएगी। ठीक है, वहीं आपका पड़ोसी अच्छा नहीं है तो उसके लिए कोई अच्छी अवधारणा आपके मन में नहीं बैठेगी। तो यह परिवर्तन कैसे हो रहा है, यह परिवर्तन हो रहा है आपके आंतरिक और बाह्य कारणों से, जो चीज़ें आप देख रहे हैं, जो चीज़ आप ग्रहण कर रहे हैं, राइट। तो यही अरस्तु ने कहा कि विकास क्या है, तो विकास आंतरिक एवं बाह्य कारणों से जो व्यक्ति में परिवर्तन होता है ना, वही तो विकास है। क्लियर है? चलिए अब विकास के अभिलक्षण देखते हैं। अभिलक्षण मतलब आप बोल सकते हैं गुण, विकास के गुण क्या-क्या होते हैं तो समझेंगे। विकास जीवन पर्यंत तक चलने वाली एक प्रक्रिया है जो कि गर्भधारण से लेकर के मृत्यु पर्यंत तक चलती रहती है। याद रखेंगे इस पॉइंट को। विकास कैसा है, जीवन भर चलता है, ये तो मैडम आपने पहले ही बताया, लेकिन फिर भी उसको और ज़्यादा अगर अपन डिटेल करें तो आप जब गर्भावस्था में रहते हैं, है ना, गर्भ धारण करते हैं, मतलब मनुष्य जब गर्भ में रहता है उस टाइम से जो उसका विकास होता है, मतलब पहले पहले महीने में, फिर दूसरे महीने में, फिर नौवें महीने के बाद ही तो इस धरती पर आता है क्या, लेकिन जब तक वो गर्भ में रहता है ना, तब तक तब उसका जो विकास का क्रिया है ये शुरू हो चुका होता है बच्चे। तो यही बताया जा रहा है कि गर्भधारण से लेकर के मृत्यु उपरांत तक यह प्रक्रिया जो है चलती रहती है। विकासात्मक परिवर्तन हमेशा एक क्रम के अनुसार होता है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पहले भी मैंने बताया। हम बात कर रहे हैं विकास के गुण के। एक तो जन्म से लेकर के आपकी मृत्यु तक यह प्रक्रिया चलती है, पहला गुण हो गया विकास का। दूसरा गुण जो मैंने बताया, विकासात्मक परिवर्तन हमेशा एक क्रम में चलता है। ऐसा नहीं है कि अभी आप बच्चे हैं, शिशु अवस्था में दो साल के हैं, उसके बाद सीधा बारह साल के हो जाओगे, नहीं हो सकता ना। एक क्रम से ही आप बढ़ेंगे, दो दो के बाद तीन साल, तीन के बाद चार साल, चार के बाद पाँच साल, एक क्रम में यह जो परिवर्तन होता है उसे हम विकास कहते हैं। जैसे विकास सामान्य से विशिष्ट की ओर, सरल से जटिल की ओर। पहले जीवन हमारा बहुत सरल रहता है, जब हम शिशु अवस्था में रहते हैं हमको जो चाहिए रो लेते हैं, मम्मी पापा लाकर दे देते थे। जैसे जैसे आप बड़े होंगे चीज़ों में कॉम्प्रोमाइज़ करना आप सीख जाएंगे। जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ होंगी वो तो आप लोगे ही, लेकिन जो एकदम ज़्यादा ज़रूरी चीज़ नहीं रहेगी उसको आप खुद ही अवॉइड करेंगे, है ना, मतलब कॉम्प्रोमाइज़। इसीलिए कहा गया है कि जो विकास है वो सामान्य से विशेष की ओर होता है और सरल जीवन से फिर आप एक जटिल जीवन में प्रवेश करते जाते हैं। ठीक है, जटिल अवस्था कौन सी अवस्था को कहते हैं, कॉमेंट करके बताएंगे, क्योंकि लास्ट वीडियो में मैंने ये बताया हुआ है कि सबसे जटिल अवस्था किस अवस्था को कही जाती है। बिल्कुल कॉमेंट करके हर एक बच्चा बताएगा जिसने मेरा पहला वीडियो देख रखा है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। विकास के अभी लक्षण एवं गुण ये मैं बता चुकी हूँ आपको। विकास क्या होता है तो बहुआयामी होता है, एक ही जगह पे विकास नहीं होता ना, बहुत जगह पर विकास होता है। इसी वजह से विकास को क्या कहा जाता है, बहुआयामी। यही आ जाएगा एग्जाम में आपके कि विकास कैसा होता है, तो आप ध्यान रखेंगे बहुआयामी होता है, एक ही जगह पे विकास नहीं होता। विकास हर प्रकार से होता है, शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से, है ना, आध्यात्मिक रूप से, धार्मिक रूप से। इसी वजह से विकास को बहुआयामी कहा जाता है। अर्थात कुछ क्षेत्र में ये बहुत तेज गति से वृद्धि को दर्शाता है तथा कुछ क्षेत्र में धीमी धीमी गति से वृद्धि होता है। विकास का जो क्रम है वो बहुत ही लचीला होता है। लचीला मतलब क्या होता है, जैसे कि हमारे संविधान की अगर हम बात कर लें तो भारत का जो संविधान है वो बहुत ही लचीला और बहुत ही कठोर संविधान माना जाता है। इसीलिए लचीला का मतलब क्या होता है कि जिसको आप आसानी से परिवर्तित कर सकें। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे विकास का जो क्रम होता है ना वो बहुत ही लचीला होता है बच्चे। विकासात्मक परिवर्तन गुणात्मक होता है, बताया मैंने विकासात्मक परिवर्तन कैसा होता है, गुणात्मक होता है। गुणात्मक मतलब आप कुछ चीजों को नहीं देख सकते, ध्यान रखेंगे इस चीज को। तो विकास का जो क्रम है वो कैसा होता है, बहुत ही लचीला होता है और विकासात्मक परिवर्तन गुणात्मक होता है, ध्यान रखेंगे। अब हम बात करेंगे विकास के प्रकार का। ये जो चीजें मैं बताई वो क्या था, ये विकास का गुण था कि विकास के क्या क्या गुण होते हैं। तो एक तो जीवन पर्यंत तक चलेगा, दूसरा क्रम से चलेगा, तीसरा लचीला होता है और चौथा गुणात्मक भी होता है और परिणात्मक भी होता है। ठीक, याद रखेंगे। नेक्स्ट है आपके विकास के प्रकार। अब विकास के प्रकार की हम बात कर लेते हैं। तो देखो विकास ना मेनली पांच प्रकार का, नहीं मोटा मोटा ले तो छह प्रकार का रहता है। ठीक है, विकास जो है छह प्रकार का होता है। कैसे छह प्रकार का होता है, तो सबसे पहले इसके अंतर्गत आ जाएगा आपका संज्ञानात्मक विकास, फिर आ जाएगा नैतिक विकास, उसके बाद फिर भाषाई विकास, फिर आ जाएगा सामाजिक विकास, फिर आ जाएगा संवेदात्मक विकास और फिर आ जाएगा आपका शारीरिक विकास। तो विकास मुख्य रूप से छह प्रकार का होता है। पहला संज्ञानात्मक, फिर नैतिक विकास, फिर भाषाई विकास, फिर सामाजिक विकास, संवेगात्मक विकास और शारीरिक विकास। हर एक विकास को बिल्कुल डीप में पढ़ेंगे अपन, अब भी और वो भी है ना, लेट में नहीं, अब भी पढ़ेंगे। चलिए शुरू करते हैं। फिर सबसे पहले हम बात करेंगे शारीरिक विकास का। शुरुआत कहाँ से हो रहा है हमारा, शारीरिक विकास से हो रहा है। ठीक है, देखते हैं शारीरिक विकास के बारे में कौन कौन से पॉइंट है जो आपको याद रखनी है, तो ध्यान से। शारीरिक विकास किसी भी बालक का बाह्य परिवर्तन होता है। शारीरिक विकास के अंतर्गत होने वाले परिवर्तन बाहर से स्पष्ट रूप से दिखाई देते हैं, जैसे ऊंचाई का बढ़ना, शारीरिक अनुपात में वृद्धि होना, इन्हें ही हम स्पष्ट रूप से देख सकते हैं। मतलब शारीरिक विकास मतलब समझ रहे हो ना आप, शरीर का विकास होना। पहले छोटे थे अब बड़े हो गए हैं, पहले पतले थे अब मोटे हो गए हैं, तो यह जो परिवर्तन दिखाई देता है बच्चे, उसे हम शारीरिक विकास कहते हैं। दूसरा है संज्ञानात्मक विकास। अब ये क्या है, बस यही बता दो मैडम, ठीक है, समझना। इसका संबंध वातावरण को समझने, उससे संबंधित चुनौती व समस्याओं को हल करने के लिए तर्कपूर्ण एवं अमूर्त ढंग से सोचने की क्षमता से है, जो वातावरण के साथ होते अनुकूलित होने में मदद करता है। नहीं समझ आया भाषा, कोई दिक्कत नहीं है, मैं समझाती हूँ। संज्ञानात्मक विकास क्या होता है बच्चे, तो इसको आप सीधे सीधे भाषा में ये समझ सकते हो कि संज्ञानात्मक विकास मतलब हमारे ज्ञान का विकास होना, हमारे बुद्धि का विकास होना, मतलब बौद्धिक रूप से जो हमारे शरीर में परिवर्तन होता है, ठीक है, उसे ही संज्ञानात्मक विकास कहते हैं। कहने का मतलब सिंपल सा है, जब आप बच्चे रहते हैं तब आप बच्चे के जैसे सोचेंगे, जब आप बड़े हो जाएँगे तब यह बड़ों के जैसे आप सोचेंगे कि मैं ऐसा करूँगा तो क्या होगा। बच्चे रहते हैं तभी सोचते हैं क्या आप कि मैं ऐसा करूँगा तो क्या होगा, नहीं सोचते ना। लेकिन बड़े होने के बाद आपको सोचना पड़ता है कि अगर हम ऐसा करेंगे तो उसका रिजल्ट क्या रहेगा, कहीं मेरे मम्मी पापा को बुरा मत लग जाए, कहीं मेरे भाई को बुरा मत लग जाए, कहीं किसी और को बुरा मत लग जाए, समझ रहे हो। तो संज्ञानात्मक विकास को सीधे सीधे हम बौद्धिक विकास के रूप में ले सकते हैं, है ना। हमारी बुद्धि का विकास होना, जो कि पर्यावरण, समाज जो भी हमको चुनौती देती है, उस चुनौती को ताकि हम समझ सकें और समझ करके उन समस्याओं का समाधान भी कर सकें, इसे ही आपका संज्ञानात्मक विकास कहा जाता है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट है आपका भाषाई विकास। ये भाषाई विकास क्या होता है, भाषा का विकास होना, मतलब सीधा सीधा है कि भाषा के माध्यम से बालक अपने मन के भाव विचार को एक दूसरे के सामने रखता है एवं दूसरे के भाव विचार भावनाओं को समझता है। भाषा विकास के अंतर्गत बोलकर संकेत के माध्यम से अपने विचारों को प्रकट करता है। तो ये तो बहुत ही आसान है। भाषा का विकास क्या होता है भाई, भाषा विकास क्या होता है, अगर भाषा ना रहे, अगर आवाज ना रहे, तो आप अपनी बात को, अपनी भावनाओं को कैसे किसी के सामने प्रकट करेंगे। मतलब आपकी जो फीलिंग्स है उसको किसी के साथ शेयर करने के लिए आपको शब्द का प्रयोग करना पड़ेगा, और उन शब्द को जिस भाषा में आप प्रयोग करते हैं उसे ही तो भाषाई विकास कहते हैं ना। ठीक है, जब हम बच्चे रहते हैं तब हम कुछ अलग ही भाषा का प्रयोग करते हैं, तब हमको ये सोच ही नहीं रहता ना कि हम जिस तरीके से बोल रहे हैं सामने वाले को बुरा लगेगा कि अच्छा लगेगा, बस हमको तो जिद चाहिए होता है, मुझे चॉकलेट चाहिए मतलब चाहिए, ये होता है भाषा। लेकिन आप जब बड़े होंगे तब आपको फिर से बड़े होने के बाद भी आपको चॉकलेट चाहिए, लेकिन आप वहाँ पर उसको क्लियरली नहीं बोलोगे कि मेरे को चॉकलेट चाहिए मतलब चाहिए मतलब चाहिए, आप उसको थोड़े अलग ही तरीके से बोलेंगे। जैसे आपको आपके पापा से भी मंगाना है तो पापा आप चॉकलेट ला देंगे क्या मेरे लिए, मुझे खाने का बहुत मन कर रहा है, हो रहा है भाषा का विकास। और ये भाषा का विकास कैसे हो रहा है? क्योंकि आपके संज्ञान का विकास हो रहा है, आपकी बुद्धि का विकास हो रहा है, इसलिए आपके बोलने के तरीके में परिवर्तन आ रही है। आया क्या समझ में? तो ये होता है भाषा, मतलब अपनी फीलिंग्स को हम दूसरे के सामने कैसे रख सकते हैं, दूसरे के सामने रखने के लिए जिस विकास, जिस परिवर्तन की हम बात कर रहे हैं, उसे भाषा विकास कहा जाता है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट है। अच्छा, अगर किसी को भी कोई भी पॉइंट में कहीं पर भी छोटा सा भी इशू होता है कि ये पॉइंट नहीं समझ आया मैडम, इसका मतलब क्या होता है, तो आप बिल्कुल कॉमेंट बॉक्स में मुझसे पूछें, है ना। मैं नेक्स्ट डे तुरंत वीडियो लाऊँगी जिसमें आपका क्लियर किया जाएगा हर एक डाउट, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। संवेगात्मक विकास क्या होता है तो समझेंगे। संवेगात्मक विकास, इसको इंग्लिश में आप इमोशनल डेवलपमेंट कहते हैं। संवेग का मतलब ही इमोशनल होता है, ठीक है। जैसे संवेग को भाव भी कहा जाता है, संवेग को ही एक अलग शब्द में हम भाव कहते हैं, फीलिंग कहते हैं, इमोशनल कहते हैं। संवेग का अर्थ ऐसी अवस्था से होता है जो व्यक्ति के व्यवहार को प्रभावित करता है। भय, क्रोध, घृणा, आश्चर्य, स्नेह, खुशी इत्यादि संवेग के उदाहरण हैं। समझ आइए संवेग क्या है? संवेग का मतलब हम बोल सकते हैं उन भावों को, ठीक है। संवेग मतलब हम उन भावों को बोल सकते हैं, उन इमोशनल्स को बोल सकते हैं जो हमारे शरीर में होता है, उन इमोशंस को बोल सकते हैं जो हमारे शरीर के अंदर में होता है। जैसे कि किसी के लिए आपको बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है, ठीक है, अब आप उसको दूसरे के सामने कैसे रखोगे, कैसे बोलोगे किसी और को? आप किसी और को बोल सकते हो क्या कि मेरे को एक किलो गुस्सा आ रहा है या मेरे को एक लीटर गुस्सा आ रहा है? नहीं बोल सकते ना, ये आपको एक्सप्रेस करना पड़ेगा। यही होता है आपका संवेगात्मक विकास। सीधे सीधे शब्द में संवेग का मतलब क्या होता है? संवेग का मतलब होता है बच्चे इमोशन, भाव, है ना। इसी में जब विकास होता है तो उसे संवेगात्मक विकास कहा जाता है। संवेगात्मक विकास मानव वृद्धि एवं विकास का एक महत्वपूर्ण पहलू है। बालक का संवेगात्मक व्यवहार उसकी शारीरिक वृद्धि विकास को ही नहीं बल्कि बौद्धिक, सामाजिक और आर्थिक विकास को भी प्रभावित करती है। क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया ना, संवेग का मतलब ही ये होता है कि आपके अंदर जो फीलिंग्स है उसको आप दूसरे के सामने कैसे एक्सप्रेस कर रहे हो, ठीक है। जैसे किसी के लिए आपके, आपको बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है, ठीक है, बहुत ज़्यादा किसी के लिए आपको प्यार आ रहा है, किसी को देखकर आपको बहुत ज़्यादा खुशी हो रहा है, किसी को देखकर आप एकदम ज़्यादा आश्चर्य में हैं, तो यह आपकी समझदारी ही होगी जो आपको ये सिखाएगी कि आपको किस टाइम पर किसके सामने अपना एक्सप्रेशन को कैसे एक्सप्रेस करना है, अपनी फीलिंग को कैसे एक्सप्रेस करना है। आ रहा है समझ में? जैसे आपका बॉस ही है, मान लो आपको छुट्टी नहीं दे रहे हैं लेकिन आपको अर्जेंट में घर जाना है, आपने बहुत रिक्वेस्ट किया फिर भी आपका बॉस आपको छुट्टी नहीं दे रहा और आपको अपने बॉस के ऊपर बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है, इतना ज़्यादा गुस्सा आ रहा है कि क्या ही ना सुना दूं मैं उनको, पर आप सुना सकते हो अपने बॉस को? नहीं सुना सकते। तो ये है कि आपके अंदर बहुत ज़्यादा गुस्सा है लेकिन फिर भी आपको ये जताना पड़ेगा कि आप अपने बॉस से गुस्सा नहीं है, क्योंकि जता नहीं सकते ना उनको कि आप गुस्सा हो, समझ रहे हो? तो ये है संवेगात्मक विकास, मतलब आपकी फीलिंग का विकास होना, और उस फीलिंग को कब किसके सामने किस प्रकार से आपको परोसना है, यह सिखाता है संवेगात्मक विकास। आया समझ में? चलिए आगे बात करते हैं।
नैतिक विकास किसको कहेंगे बच्चे? तो नैतिक विकास, इसको सीधे सीधे भाषा में हम क्या बोल सकते हैं? एक शब्द अगर मैं दूं तो इसके लिए शिष्टाचार बोल सकते हैं, ठीक है। नैतिक विकास मतलब एक शिष्टाचार का विकास जब आपके अंदर होता है उसे ही हम नैतिक विकास कहते हैं। जैसे व्यक्ति एक नैतिक परिस्थिति में किस प्रकार का व्यवहार करता है उसके नैतिक विकास के स्तर पर निर्भर करता है। नैतिक विकास का अर्थ सामाजिक, सांस्कृतिक एवं कानूनी रूप से ही सही और गलत के विश्लेषण करने की क्षमता के विकास से है, जिसका प्रत्यक्ष प्रभाव उसकी सोच, व्यवहार और भावना के प्रकटीकरण पर पड़ता है। समझ आ गया क्या? नैतिक विकास मतलब मैंने बताया ना, एक ही शब्द में इतना लंबा चौड़ा पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। नैतिक विकास मतलब आपके अंदर शिष्टाचार का विकास होना। आप अपने बड़ों के प्रति कैसा सम्मान करते हैं, आप अपने बड़ों के सामने किस टाइप का बिहेव करते हैं, आपका व्यवहार कैसा है अपने बड़ों के सामने या किसी अपने छोटे के सामने भी या दूसरे के सामने में भी आप किस टाइप का बिहेव करते हैं। देखो, चेहरे पर चेहरा लगाकर तो कोई भी घूम सकता है, मतलब आप हो जैसे, आप हमेशा हम हमारी कोशिश रहती है कि हम किसी अजनबी से जब मिल रहे हैं तो वो हमसे इम्प्रेस हो जाए। इम्प्रेस हो जाए मतलब वो हमारी तारीफ करे कि यार कितना अच्छा व्यवहार का है, ये बहुत ही अच्छी है, ये बहुत ही स्वीट है, होता है ऐसा। लेकिन मान लो रियल में आप वैसे हो ही नहीं ना, रियल में आप बहुत ज़्यादा गुस्से वाली हो, ठीक है, शिष्टाचार का नाम ही नहीं है आपके अंदर, तो आप उसके सामने अच्छी बनने का दिखावा कर रहे हो, पर ये दिखावा कब तक करोगे? चेहरे पर चेहरा लगाकर कोई आदमी ज़्यादा दिन तक नहीं घूम सकता ना। रियलिटी किसी न किसी फेस में उस आदमी के सामने आ ही जाएगी। तो यही चीज़ है जो शिष्टाचार वाला चीज़ है ना, यही सिखाता है आपका नैतिक का विकास। मतलब आपको कैसे लोगों के सामने अच्छे बन करके रहना है, या लोगों के सामने नहीं रियल में आपको कैसे शिष्टाचार व्यक्ति बन करके रहना है, यही विकास आपका नैतिक विकास कहलाता है। क्या चीज़ें क्लियर हैं आपको? बड़ों के सामने, छोटों के सामने, अजनबियों के सामने, किस टाइप से अपने गुरुओं के सामने किस टाइप का व्यवहार करना है, किस टाइप से शिष्टाचार करना है, इसे ही क्या कहा जाता है? आपका नैतिक विकास कहा जाता है। क्लियर? चलिए नैतिक विकास के बारे में थोड़ी सी और चीज़ें यहाँ पर दिखाई जा रही हैं। नैतिक विकास तो हो गया ना, अब हम सामाजिक विकास की बात करेंगे। सामाजिक विकास किसे कहा जाता है बच्चे? तो समाज के अंतर्गत रहकर सामाजिक गुणों को सीखना ही सामाजिक विकास का अर्थ है। समाज के अंतर्गत बालक चरित्र निर्माण, अच्छा व्यवहार, सांस्कृतिक, धार्मिक, सामुदायिक विकास, भाईचारा आदि विकास को सीखता है। मतलब समाज में आप रहोगे तो समाज ही आपको बहुत सारी चीज़ें सिखाता है। बहुत सारी चीज़ें मतलब समाज में रहकर आपको अपने चरित्र का निर्माण करना होता है ताकि लोग देख करके बोले यार बहुत अच्छे नेचर का है। जैसे आप कहीं जा रहे हैं, मान लीजिए शादी के लिए अपने बेटे के लिए लड़की ही देखने जा रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा पूछताछ करोगे कि कैसा है ये लड़का, ठीक है, ड्रिंक व्रिंक थोड़ी करता है, आचरण में कैसा है, व्यवहार में कैसा है, बड़ों के सामने कैसा व्यवहार करता है, छोटों से कैसे व्यवहार करता है। तो ये सारी चीज़ें मान लो आप उस लड़के के घर वालों से पूछोगे तो उसके मम्मी पापा तो चाहे उसका बेटा कैसा भी होगा तारीफ ही करेगा। लेकिन यह बात जब हम उस समाज में पूछेंगे, उसके अड़ोसी पड़ोसी से, उसके गांव वाले से, तब रियलिटी हमको पता चलती है कि हाँ भाई वास्तव में ये लड़का ऐसा है।
तो ये है सामाजिक विकास, मतलब समाज में आप अपना इमेज कैसा बना रहे हैं, ठीक है। इसके साथ साथ आपका समाज के लोगों के साथ व्यवहार कैसा है, सांस्कृतिक व्यवहार कैसा है, मंदिर मंदिर जाते हो, किसी ने आपको आज तक देखा भी है जाते वाते कि नहीं देखा है, ठीक है। लोगों के साथ भाईचारा की भावना के साथ आप रहते हो या हमेशा लड़ाई झगड़ा होते रहते हो, यही आपका सामाजिक विकास है, ठीक है, जो कि आपको समाज सिखाता है बच्चे। तो इस प्रकार से छः का छः विकास हमने देख लिया। मुझे नहीं लगता कि इस टाइप से एक्सप्लेन करने के बाद आपको कहीं पर भी कोई दिक्कत होगा कि किसको नैतिक विकास कहते हैं, किसको संज्ञानात्मक कहते हैं, सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो गई हैं। अगर नहीं हुई हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से आप पूछें, कोई भी टॉपिक में आपको अगर दिक्कत है तो। और अगर समझ आ गया तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देंगे और शेयर भी करेंगे और लाइक करना तो बिल्कुल भूलना ही नहीं है, है ना। तो अगर क्लास समझ आ गया तब भी कमेंट करके मेरे को बताएं, अगर समझ नहीं आया है तब भी आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो फिलहाल आज के वीडियो में इतना ही, फिर से जल्दी से जल्दी आऊँगी इस टॉपिक पर वीडियो लेकर के। तब तक के लिए thank you, thank you so much.